हाई गाई मैंने में जूत कॉष एंड वेलकम ट्यूस्तफ यह हैं यह हमारे जावा कोर्स फॉर क्लासे 9 तेंट का लेक्चर नमबर 8 और आज हम बात करने वाले हैं डेरा टाइपस के बारे में तो आई यह सब से बिल जानते हैं डेरा टाइपस होते हैं मैं आपको इस चीज पताता हूं यह जाम लेक्चर नमबर 8 में रिख बात करेंगे और लेक्चर नमबर 9 में वेरेबल स्कार बात करेंगे तो यह तूलों चीज़े हमारी एक दूसरे से कनेक्टिट हैं यानि यह जब भी हम यह दोनों चीज़ें हम एक साथ लिखते हैं जावा प्रोग्राम में अब इस a variable में आप क्या कर सकते हैं value store करवाएंगे तो हमने value store करवाई 10 अब एक a variable होगा अब इसको कैसे पता चलेगा जैसे हमारे इसके अंदर कौन सी value store होनी है हमारे पास यह कि बहुत सारे हमारे पास केहते हैं काफी तरह कि हमारे पास values होती है कौन काफी values होती हमारे पास एक होती है निमरिक value फिर एक होती है हमारे पास character value है फिर एक होती हमारे पास boolean value ये हमारे पास यह तीन तरह की values है numeeric value है नि 10 20 30 Chariler value है और character a लिख नहीं character b लिखते हैं फिर boolean value है नि het true or false तो अब इन में से कॉंसी value store हो रही है एसको ये कैसे बता चलेगा कि इसके अंदर कॉंसी value store हो लाई है ऐसा नहीं हो सकता कि हमने एक a variable declare कर दिया अब हम इसके अंदर को इसके value डासकते हैं कि हमें अगर numeric डालने है numeric डाल दी हमें bureal डालनी है तो हमें इसके अंदर Boolean डालती है, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, हमें इस variable को बताना पड़ेगा, कि इसके अंदर कौनसी value store होएगी, यानि देख लीजिए जैसे, हमें बस एक A variable है, और memory में इसको जगे मिली है, यहाँ पे, तो यह A variable इस memory का नाम हो गया, अब हमें यहाँ बता चलेगा कि यहाँ पर हम लिखेंगे, तो इसने में पता चलेगा कि इस memory के अंदर कौनसी value store हो रही है, यानि नुमेरिक value store हो रही है, character value store हो रही है, या फिर Boolean value store हो ली है, तो वो होते हैं हमारे data types, जो variable को बताते हैं कि कौनसी वाली value उस variable के अंदर store हो रही है, तो अब data types ही तो arkadaş Si ma还 Paस बहुत टाइप की उते हैं और फिर उनके अंदर अंदर सब थियå तो आप बात करते हैं उनके बारे में अब अब हमने डेटर्लटाइप के बारे तो जानने कि हमें data types क्या होते हैं अब data types हमार पास दो तरह क्यों होते हैं पहला उते हमार पास प्रिमिटिव डेटाइप और दूसरा हमारे पास नॉन प्रिमिटिव इनकों reference data types भी कहते हैं क्योंकि इसके इंदे reference का क्या मतलब होता है reference मतलब इस चीज़ को reference करें यानि इस चीज़ को address करें इस चीज़ का address हमारे पास है तो इस यहां पर इंक इस्तमाल होता है addresses का इसी वज़े से हम इने reference data types भी कहते हैं तो हमारे पास दो तरह की data types होते हैं यह एसे data types हैं जो हमारे पास पहले से ही बने विए हैं Java library के अंदर हमारे पास primitive data types पहले से बने होते हैं और non primitive data types user खुद बनाता है यानि अगर हम है user तो हम इन data types को खुद बनाएंगे लेकिन primitive data types हमें पहले से यह बने बनाए मिलते हैं और उनका हम अपने कहते programming के अंदर इस्तेमाल कर लेते हैं तो यह होते हमारे primitive data types और यह होते हमारे non primitive data types अब primitive data types के अंदर में पास आठ primitive data types होते हैं यानि आठ primitive data types हैं उनके अंदर हम कोई साभी इस्तेमाल करेंगे तो वो बताएगा variable को कि उसके अंदर कौन सी वायली किस टाइप की वायली स्टूर होगी निमेरिक बूलियन क्यारेक्टर कौन सी वायली स्टूर होगी string value जो होती है string value हम data types इस्तेमाल नहीं करते हैं उसके लिए string class होती है वह आपको बात में बता चलेगा 10th class में सबसे last चीज होती है string उसमें आपको चलेगा 9th class में आपको जानने की जरूत निया भी इतनी तो प्रेमिटिव टेयर टाइम्स अब प्रेमिटिव डेयर टाइस हमारे पास 8 होते हैं primitive सबसे पहला होता हमारे पास byte फिर दूसरा हमारे पास short यह हमेशा small letters में पूरे small letters में क्योंकि यह एक keyword है हम इसको ऐसे तो इस्तमाले कर सकता identify के रूप में यह एक keyword है यानि keyword हमारे हमेशा छोटे होते हैं यह लोग के अंदर byte short फिर एक होता है int फिर long बाकि मैं यह लिख देता हूं क्यार बूलियन फिर होता है float और एक होता है double तो यह है हमारे पास 8 primitive data types यानि यह एक data type है यह सारे 8 यह data types है यह बताएंगे variable को कि उसके अंदर कौन सी value store होनी है क्यासे हमने लिखा हम एक example लेते हैं हमारे पास से यह int data type है ठीक है अब हम यहाँ पर लिख देते हैं int a हमने अब इस वेरेबल को declare करा अब यह वेरेबल हम आगे अपनी programming के अंदर जब भी हम इस वेरेबल में अपनी value initialize कराएंगे तो अब इस वेरेबल को पता है कि मेरे इन्दर इंड निम्रेके वाल्यू इनमें से ही बाइट शॉर्ट इन्ट और लॉं यह निमर्यू स्टौर करते हैं कियारक्टर जो होता है यह यह character value store करता है boolean हमारी boolean value store करते हैं true या false और यह फ्लोट और double होते हैं यह भी हमारी numeric value store करते हैं लेकिन यह वाली जो होते हैं यह तुमारे वैसा वाले जैसे 10 20 30 बिना decimal वाले अगर decimal वाला आ हमारे पास तो decimal वाले में हम इनकर स्टमाल करते हैं यानि हम ऐसे लिख सकते हैं इसे इसे इस इकोल तो 10.5 नहीं वहाँ पर गलत जाएगा हम इसके अंदर कोई सकते हैं 10 20 30 40 50 100 कोई सी भी लेकिन उसके अंदर पॉइंट नहीं आना चाहिए पॉइंट आएगा तो हमें इनकर स एक मतलब इसको पता चलिए कि इसके अंदर एक इंटीचर वाल्यू स्टोर होनी है कोई से भी इंटीचर वैल्यू हो उससे फर्क नहीं परता हां लेकिन इनकी रेंज होती है कि इस वैल्यू से लेकर सिर्फ इस वैल्यू का इस्तेमाल कर सकते हैं यानि उसके अंदर वह वह हम बात में बात करेंगे देटर टाइप का एक चार्ट बनाऊंगा मैं यह आपे तो इससे आपको सब कुछ बताऊंगा कि उसके अंदर कितनी स्टोरेज लेता है वो और उसकी क्या क्या रेंज होती है तो यह होगा हमारा इंट इसको पता चलिए कि इसके अंदर इंटाटिचर वैली स्टोर और होई की यह होगी है हमारा में अप्रिमिटिव टेक्स हमें इसमें प्रेमिटिव कर चला है शॉच्प यह होते हैं अभी नॉन्विटिव टेक्स क्लास डाइन यह और फिर इंटरफेस अभी क्या होते हैं अभी आपको एरे और इंटरफेस के बारे में पता नहीं आपको सिर्फ क्लास के बारे में बता है तो हमसे भी क्लास समझेंगे क्योंकि एरे बाद में आता है तेंथ क्लास में तब आपको बता चलेगा कि एरे एक के थे हमारा नॉन प टाइप का प्रोग्राम बन गए यानि एक क्लास है इसके अंदर यह क्लास है और उसके अंदर हमारा कोड लिखा है तो नॉन प्रिमिटिव डेरा टाइप हमारा क्या है क्यों क्योंकि क्या एक क्लास का नाम है हम क्या करते हैं जैसे हम हमें हम इस क्लास का अब्जेक्ट बनाते आपको बता है तो object कैसे बनता है, if about that channel आप यह हमारा syntax होता है तो इससे में पता चलता है कि यह हमारा o object बनता है यह जो cat class थी, इस class का, हमने object बनाया, इस syntax तो अब इसके अंदर क्या होता है, यह जो obj है हमारा object नहीं है, iầy हमने cat class थी, हमने इसका बनाया को अब्जेक्त लेकिन यह जो ओबीजे हैं यह हमारा को ऑब्जेक्ट नहीं है औब्जेक्ट हमारा मेंघ्री में यहाँ परतो सा हिस्सा है उसके अंदर जो stuffs in the sort a lot यह यहां बन गलेगे हमारा लेकिन यह जो हमारा O'BJ इसके पास क्या है इसके पास ये एक reference वरिबल इसके पास इसका address है यानि इसका address हो मैं प्रसकुछ भी हो हुज A के अंदर 10 है क्योंकि A इस चीज़ का नाम है यहां पर नहीं कहीं और memory में उस memory को हमने A नाम दी दिया और उसके अंदर 10 है लेकिन यहां पर क्या रहा है OBJ अपनी जगई है OBJ के पास क्या हो जाता है इसका address आजाता है यहां पर object बन जाता है और OBJ के पास उसका address है तो reference यह तो होगा हमारा reference variable यानि इसके पास किसी चीज़ का address है यह भी variable है हम इसको reference variable कहेंगे क्योंकि इसने reference रख रख रखा है अब यह जो cat है यह हमारा non primitive data type यानि हम इसको कह सकते है reference data type क्यों क्योंकि यह एक class का नाम है यह बताती है मतलब जैसे हमने देखा data types क्यों होते वो बताते है variable को कि किस type की value store रही है तो यह बताएगा कि इसके अंदर किस type की value store रही है इसके अंदर कौन से टाइप की value store होएगी cat type की क्योंकि यह जो object है यह जो object बना उसका address store हो रहा है तो वो जो है हमारा object वो cat type का cat type का object है तो इसके अंदर बता चलेगा हमें कि cat type की value store हो थे हमें इसको ऐसे ही लिख सकते ही कि हमें लिख दे हैं आपर हमने लिखा int int type की value store हो रही है नहीं यह गलत हो जाएगा बिल्कुल भी हम जब भी object बनाते हैं तो हम non primitive data types का इस्तेमाल करते हैं ना कि primitive data types का हम जब भी normal variables के साथ अपना काम करें उनके साथ खेलते हैं तो हम किसका करते हैं primitive data type लेकिन जब भी हम औजेक बनाते हैं लग बख करते हैं और बहुत हो और होते नहीं है जब और यह अब ऑजेक्टनी बना रहे हैं हमसे रेफरेंस अब बना रहे हैं तो इसके साथ हम हमारा एक reference data type है यानि अब जब भी हम इसका हम object बनाएंगे अगर तो हम object कैसे बनाएंगे dog अब reference variable का नाम कोई सब्सक्राइब सकते हैं जिसे लिखा है यह ज़रूरी नहीं कि हम यहां पर सिर्फ उसके अंदर uppercase और lowercase अलग-अलग है यहनि जैसे मैं आपको बताया था जैसे हमने पहले keywords की बारे में इस्तिमाल करता तो keywords हमने बहुत सा है बताय थे एक new keyword था जो हमने यहां पर भी of new is equal to new dog तो यहां पर क्या हुआ एक new नाम का variable बना हमारा reference variable जब भी हमने लिख यहां पर new तो जैसे हमारा जो compile होगा वह लेफ से राइट चलेगा हर statement में उसको पता चलेगा dog एक हमारा reference data type है फिर वह आगे चलेगा new new हमारा एक variable है जो किस type की value store करेगा यानि object store करेगा dog type का उसके अंदर dog type का object store हो सकता है फिर वह आगे चाहेगा new new से उसे पता चलेगा कि इसको मतलब यहां पर object creation करना है हमें और उसको value उसको हमें memory देनी है कहां पर मतलब अपनी memory के अंदर कुछ space देनी है तो यहां पर memory है जैसे तो जैसी यह new पर पहुंचेगा तो यह एक हिस्सा इसको मिल जाएगा उसके अंदर मारा object बन जाएगा और उस object को जो address होगा वह मिल जाएगा new को फिसका अधिया घंस्ट्रक्टर होता है यह आपको बाद में बताएंगे कि क्या होता है तो अभी आपको यह सक जानना है कि यह reference data type होता क्या है बस यह reference data type यह होता है कि वह बताता है कि यह उसके अंदर कोई object store हो सकता है तो यह होता है हमारा primitive data types और non primitive data types की बीच में difference डस्तर भी गिंदा हो गया अच्छा तो अब हमने जान लिया कि primitive data types और non primitive data types होते क्या है अब देखिए अब हम एक और चीज़ बात करते है default values के बारे में कि हर primitive data type की और फिर non primitive data type सबकी एक default value होती है तो default value होती क्या है जैसे माननी जी हमने एक int a नाम का विरिप हमने एक a variable बनाया और उसको हमने तो system.out.println और a यह printing line होती है बस आप अभी इतना समझें कि यह जो line होती है यह print करती है ठीक है तो अब int a है अभी तो हमने सिर्फ इसको declare करा यानि कोई memory में कोई memory के अंदर कोई space है छोटी सी उस area को ना मिल गया ए यानि a के अंदर हम जो भी value डालेंगे वह यहाँ पर पहुंचेंगे ठीक है तो अब यह है तो हमने सिर्फ declare कराे है यानि samyn कोई value नहीं है तो जब हम इसको print कर वाएंगे a तो यहाँ पे print क्या होगा इसके अंदर कोइ value नहीं है तो तब हमारी क्या हमारा हमारा यहाँ पेले हम बात करतें की यहाँ पेल महारा यहाँ बात करते हैं रही जब यह सब समसकते हैं कि जैसे compound चला तो उसे पहले इंट टिका तो उसे पता चल लगए कि यह इंट- consider को फिर वह आगे चला तो उस्हीं अभी के नाम चलिए अब सैसे वह हैं इस पता चलता है कि इंट-vari, इस पता चलिए कि- इंट- कि अभी के डिफॉल्ट यानि डिफॉल्ट यानि पहले से कि उसको वैल्यू देती उसने जीरो कि इसके जीरो होगी अब अगर हम इसको ऐसे लिखते कि a is equal to 10 तो क्या करता है जब उसे ए में पता चलता तो वह डिफॉल्ट वैल्यू देता फिर जब आगे चलता तो उसको पत लेकिन इसमें मारा कीस होता है कि कि मारे पास इंस्टेंस वेरिबल्स और लाइस यह लॉटकि वह अगर कोई भी वैल्यू हम नहीं दे रहे हैं तो वह डिफॉल्ट वैल्यू रख लेगा अपने पास तो यहां पे मारे जीरो प्रिंट क्यों हो रहा है क्योंकि जीरो है वह ह हमारा इंट डेटाइप की डिफॉल्ट वैल्यू इस वजह से हमारा यहां पर जिडियो प्रेंट हो रहा है अगर हम आप कुछ और लिखते हैं घैसे हमने लिग डबल डी इक्वल टू कुछ नहीं डबल डी लिखा और हम यहां भी डी प्रिंट करवा रहे हैं तो अब क्या प्रिंट होएगा तो यहां पर मारा प्रिंट होएगा 0.0 क्यों क्योंकि जो 0.0 है वो डबल टेटाइप की डिफॉल्ट वैल्यू है इस वज़े से तो अब हम सारे जितने भी हमारे पास डेटा टाइप से अब हम उनकी डिफॉल्ट वैल्यूस के वाले बात करते हैं अब हुआ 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 है तो यह होते हमारे पास आठ प्रिमिटिट टेटाइप्स अब हम जब भी कहेते हैं विरेबल डेकलेर करेंगे हम उनके साथ यहां पर कोई डेटाइप लगाएंगे और अगर हम उनको कोई वैल्यू नहीं देंगे तो वहाँ पर डिफॉल्ट वैल्यू यह होते हम आपस जीरो यह बाइट शॉट इंट और लॉंग यह हमारे कहेते भी को भीवी करते हैं लुट कि इन का उन्स अफिस्ट करना फिर बादें इनका तो इन सब की डिफॉल्ट लम इनकी जो डिफॉल्प वैल्यू जे वह जीरो हम हमने कोई रेवल्हा करा हमने लिख़ा दो द्रम पर यहां पर क्या कि क्या प्रेंट इसका डिपॉल्ट वैल्यूु अगरं हम लिखना चाहते हैं तो इसकी डिफॉल्ट वैल्यू और त्बास यो000-اक है यह हम्हाना है एक है ह dużo है हक्ष कूड़ होता है है यह समय ये सोफ होता है यह उस समय ऑचमर लॉपदर टो यह उस में लिखा होता है बैय कि सी लिए मैं पता है हमने और लिख रहे हां इंट आप हमें इसी डिफॉल्ट वैल्यारी है हमें तो द chopped OH तो सिटने तो अगर हमेंगे सको क्या य설ी देंगी को श्रूट समधर में यसको डिफॉल्ट बैलिवियो देंगे तो अायल जीँ कि पैक वेर इसे दीग दिया इसे नहीं सकते। अब देस्टर भी गिलिया तो हम यहां पर लिखते हैं बैक्स लश्यू 0000 चार बड़ जीरो तो यह वैल्यू हम दे देते हैं इसको यह उते हैं हमारी किट टेटाइप की डिफॉल्ट वैल्यू अगर हमें डिफॉल्ट वैल्यू इनिशिलाइज करनी है मतलब हमें को इमने व दो अब हम जब भी एक चीजा पताया है तो उसके बाद हमें फ लगाना जरूरी होता है इसके बारे मंगा बात में बताएंगे क्योंकि आप जरूरी नहीं है आपके लिए यहां रहे लागा दिया सेमेको लाइए था ल्याग क्योंकि है स्टेटमेंट एंड हो रही है तो तो जब भी हम float data type का कोई variable बना रहे हैं उसके लास्ट में हम एक f लिखते हैं यह जरूरी होता है इसकी अब default value क्यों होती है इसकी value होती है 0.0f 0.0f ठीक है फिर double की होती हमारे पास 0.0 क्योंकि अंदर decimal value store करता है कोई real value रियल लिटरल फिर होता हमारे पास boolean तो boolean की default value क्यों होती है boolean की default value होती है false सबके बाद semicolon लगाती है ठीक है तो यह होती हमारी default values byte की होती हमारे पास 0, short की भी 0, int की भी 0, long की भी 0 फिर care की हमारे होती है backslash hue 0000 चार बार 0 है कम मत कर देना एक ज्यादा ठीक है फिर float की होती हमारे पास 0.0f एफ लगा दें नहीं तो marks कर जाएंगे double की होती हमारे पास 0.0 और boolean की होती हमारे पास false तो यह होते हमारे पास 8 primitive data types और उनकी default values अब बात करते हैं कि हमारी जो non primitive data types होते हैं उनकी क्या value होती है अब हमारे पास कोई non primitive data type को को वेरिबल है यानि रेफरेंस वेरिबल है तो हमने मानने जी हमने एक dog class बनाई थी तो इस dog class का में एक वेरिबल बना रहे हैं हमने लिखा dog obg लिख लेते हैं ठीक है तो हमारे एक वेरिबल है इसका type क्या है dog यानि यह dog type का अपने अंदर कुछ बनाई तो अब इसके अंदर होगा क्या वेरिबल होती क्या है वह थी हमारी नल नल मतलब कुछ नहीं इसके अंदर कुछ नहीं होगा यह खाली होगा तो हमारी हर बार जब भी हम नॉन प्रिमिटिव डेटाइप का स्तमाल करके अगर हम कोई वेरिबल कर वादे हैं तो वहां वहां हमारा नल होता है तो जैसे अगर हम लिखें डाग ओबीजे एक्कोस्टू न्यूट तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे वह आगेगा एक कंपाइलर उससे पता चला डॉक्ट डॉक्ट डेटाइप होएगा हमारा ओबीजे एक वेरिबल डेक्लेयर कर दिया उसने क्या अगर इसको नल नल दे दिया यानि इसका अध्रेस होगा किसी बाइनरी लांगवज में वह चीज होती है इसके पास चीके ना तो अब इसके पास नल है हम इसको प्रेंट कर वाएंगे तो नल ही आएगा हमारा फिर जब यहां पी जब ऑब्जेक्ट बना उसको मेमरी ऐलोकेट हुई तब इसको उस चीज का एड्रे एह तो यह हो गया हमारा डो desenvolv में अब हमें अब अब मैं यह को सारे चीज पाताचा है हर चीज का हर्टी का साइस के है उसकी रेंज कि ने वह कहां तक वैल्य स्टोर कर सकता है यानि जैसे हमने लिखा कोई इंट तब इंट एक अंदर हम वन स्टोर कर आ सकते हैं तेंट थाउजन टेन थाउसन एसम कितना एह थोड़ी हमने इतनी सारे जीरो लगा दिये इतनी बड़ी वैल्य स्टोर कर लेगा उसके कुछ रेंज होगी कुछ कम से कम से लेकर जादा से जादा तक वह कितनी वैल्य स्टोर करना सकता है तो वह साही चीजे अब हम उस चार्ट में आपको बताएंगे तो यह हमारा डेटाटाइप का चार्ट अब इसके अंदर बात करते हैं कि हम यह यह अपर डेटाइप बात करते हैं तो सबसे पहले हैं तो सबसे पहले हमारी जाए पास बाइड है काफी सारे ब्लॉक्स है करोड़ो यह memory है ऐसे blocks बने वें छोड़ छोड़े तो ऐसे छोड़े-छोड़े blocks है बहुत सारे तो हम byte लिख रहे हैं byte कितनी ले रहा है 8 bits यानि एक दो तीन चार पांच छे साथ 8 bits इसके लिए खर्च हो जाएंगी इसके अंदर binary में कुछ लिखा होगा number जो बताएगा कि एक byte है ठीक है वैसी शॉट शॉट क्या होता है जैसे अगर हम शॉट का example लेते हैं तो शॉट दो बाइट से हैं तो बनाता है यानि इसके अंदर जितनी भी बेट से हैं उसके अंदर बाइट के अंदर स्था बाइट इसके बीच में लिखते हैं तो वैल्यू आजएगी लेकिन अगर इससे बाहर लिखते हैं तो वैल्यू नहीं आपाएगी तो वह हमारी वैल्यू उसके अंदर हमारे पास बेट जादा हो जाएंगी वह जादा बैटस लेगा ऐसा कियो हो हो रहा है कि देखिए हमारे पास चील होता है जो भी हम नंबर हम वैल्यू में वने को कीडियो डालते हैं लाप्टॉप या कंप्यूटर पर तो वीडियो ऐसे सिटो नहीं होती है वह वीडियो लिखाँ भी बहुत बड़ी और वह जाकर होती है ऐसे बिट के अंदर तो वैसी अगर नंबर लिखते हैं तो टैन की कुछ हमारी बढ़ लेते हैं ऐस सकता है और इस को ते पर चलते हैं तो लिखेंगे तो हमारी बड़ते जाएंगी foreign ऐसा नहीं होता है कि मैंस जैसे हम नंबर में लेते हैं 0 से माइनस 1 जो है जो 0 से कम है 0 से कम तो है लेकिन माइनस 1 की bits जाद होएंगी माइनस 100 और 0 में हम compare करते हैं तो माइनस 100 जो है वो जादा bits लेगा क्योंकि हम इसको binary में change करेंगे जले तो इतने उसके इतने वाइनदर ईसके इतने भी वालीव से है वह साहीं लेसा هي एसी short है, short के लिए 2 bytes, 2 bytes से लिए 16 bits, तो इसकी range यह दे रखे, minus 2 raise to power 15 to 2 raise to power 15 minus 1, फिर अगला हमार पास int, int कितनी लेता है 4 bytes, 4 bytes से लिए 32, 32 bits लेता है, minus 2 raise to power 2, 2 raise to power 31 minus 1, इतनी range में, जितनी values लेंगी, वो स्टोर्ग आ सकते हैं, ऐसी long में है, long में कितनी range है, minus 2 raise to power 63 to 2 raise to power 63 minus 1, फिर आता है float, float के अंदर मैं कितनी ले सकते हैं, 7 precisions तक value आ सकते हैं, double के लिए आ सकते हैं, 16 precisions, float के लिए 7 precisions, हम बात करते हैं, जैसे 16 precisions 7 precisions है, और ऐसी है, यह जादा है, यह कम ले रहा है, इसके अंदर इतनी जादा value आ रही है, तो यह अगर हम जैसे देखते हैं, कि हमारे पास जैसे long है, long के अंदर इतनी range है, यह range इतनी है, जैसे हम यहां लिख लेते हैं, जैसे इतनी range है, यहां से लेकर यहां तक, ठीक है, अब 2 raise to power 7 to 2 raise to power 7 minus 1, इसके बीच में आएगा, वो इसके अंदर ही आ रहा है, तो हम हर बार इसका ही क्यों ने इस्तेमाल करते हैं, हम इसका क्यों ले रहे हैं, ऐसे हम इसलिए रहे हैं, क्योंकि मानने जहां मारे पास कोई छोटी value है, ठीक है, 1, 2, 10, कुछ भी हो सकते हैं मारे पास, ठीक है, तो वो तुमारे byte के अंदर भी आ सकते हैं, लेकिन हम long के अंदर भी कर सकते हैं, हो सकता है कि वो हमें पता ना हो की कहते हैं, कोई value है, ठीक है न छोटी से, तो इसने इतनी स्पेस ले ली ये स्पेस उसने ले ली ये वाइल तो खाली चली गई ना तो यहां पर हमारी क्या हो रही है बहुत जादा तो इस वज़े से हम यहां पर लॉंगर इस्तिमाल नहीं करते हैं ऐसी हम डबला फ्लोट के अंदर जो 16 प्रिसेशन ले रहा है 7 प्रि अब यूणिकोट वैल्यू है अब यूणिकोट वैल्यू में पता था कि 26 हमारे पस कुछ अल्फाबेट होते हैं एसी 26 समॉल में 26 अपरकेस में ठीके ना और कुछ कीबोड के एक बटन चूँ अब तो यह तो उसक्छिवाइब था है ऐसा क्यों क्योंकि हमारे बस बहुत स युनिकोड वैल्यू होगी हम उसका इस्तमाल ने करते इस वह पता नहीं है वैसे उसके अंदर है अगर मानलेजिए जैसे आप इंटर पर जाके चक करेंगे किसी और लांगविच का युनिकोड वैल्यू तो आप उसके लिए डाली अपने प्रोग्राम के अंदर अब आप उ इसको चेक करने के लिए तो 65 तो 535 तक मारे पास Unicode वाल्यू है यानि इसके अंदर काविसरी लांगवजी से हर एक लांगवज का कोई Unicode वाल्यू यानि तो यही दो चीज होती है और खुश नहीं बुलीन के अंदर कोई सब्सक्राइब बहुत सारी वाल्यू सारी वाल्यू ऑसकती है लोसकती पर पॉस्व यह होता है तो यह था हमार टाइप्स अगली वीडियो में हम बात करेंगे ने ही क्यों पता है वेरेबल्स और डेटायपस एक सात लिखते हैं उन को अलग नहीं कर सकते हैं, लेखिद हम लिखते हैं बाद में लेकिन हम कहते अगर हम डेटायप करने हैं तो हमे मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे हम वीडियो अप्लोड करें थांक यू गाइस